हलो फ्रेंड्स आप लोगों का स्वाकत है मेरी चैनल थर्ड आये में आज हम आपके लिए लाए हैं छे मजेदार और चासूसी पहीलिया तो आईए शुरू करते हैं चलिए पहली पहेली देखते हैं एक बार एक चोर चोरी के इरादे से एक घर में गुसता है पर घर में गुसते ही उसे पता चलता है कि ये घर तो एक पुलिस इंस्पेक्टर का है दूसरी ओर इंस्पेक्टर सीमा को एक खबर मिलती है कि उनके घर में चोर घुसाया है वो तुरन्द काड़ी लेके बहां पहुँच जाती है पर चोर उनके आने से पहले ही कुछ समान चोरी करके भाग जाता है तो अब आप देखे वदाईए चोर ने क्या-क्या चुराया वहाँ से चोर ने रोटल आठ चीज़े चुराईए पहले तो ये सन्ग्लासेज दूसरा ये रोमोट तीसरी ये हैट चौथी ये हैंड वॉच पांचमा ये कैश जो कि टेबल के नीचे है छटा वो बैग जो चेर के पास है साथ वी ये सैंडिल और आठ वी ये टेडी वीर का नेकलेस पर जब इंस्पेक्टर सीमा वहाँ पहुंचती है तो चोर पहले ही वहां से भाग चुका होता है वो तुरंट उस चोर का पीछा करती हैं पर उनके सामने आते हैं तीन रास्ते तो दोस्तों अब आप बताईए कि चोर कौन से राफ्ते से भागा होगा चलिए इसका आंसर हम आपको इस वीडियो के एंड में बताते हैं अब दूसरी मज़िदार पहिली की बारी एक समय की बात है तो दोस्ते रवी और सुरेश उन्हें एक दिन एक बेश कीमती खजाने का पता चलता है वो लोग उस खजाने तक पहुँचने के लिए अपने अलग-अलग रास्ते चुनते हैं रवी के सामने आता है एक तलाव जिसमें बहुत सारे मगरमच होते हैं और खजाने तक पहुँचने के लिए उसे वो तरह पारी करना होगा और दूसरी तरफ सुरेश के सामने आता है एक सांपों से बरा जंगल तो अब आप बताईए अपने मंजिल तक पहले कौन पहुचेगा इसका आंसर है कि खजाने तक पहले रवी पहुचेगा अगर आपने ध्यान से देखा होगा तो आपको देखेगा कि रवी के पास जो टूटी वी नाव रखी है उसमें एक रस्सी है और एक एंकर है जिसकी मदद से रवी दोनों पेडों के बीच में रस्सी बान सकता है और तलाब को पार कर सकता है बिना तलाब में गुसे और दूसरी तरफ सुरेश को हॉट एर बैलून आसमान में दिखतो रहा है जिसकी मदद से वो जंगल क्रॉस कर सकता है पर उसे ये नहीं पता कि वो हॉट एर बैलून आया कहां से है और जब तक वो जाएगा और उसे ढ जी हाँ बिल्कुल सही पहचाना आपने इस पिच्चर के सही शेडो फस्ट वाली है तो दोस्तों इस बात पर लाइक तो बनता है और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलेगा चलिए ऐसी ही एक और पहेली देखते हैं तो बताईए अब जो आपके सामने पिच्चर आएगी उसकी सही शेडो कौन सी है तो दोस्तों इस पिच्चर की सही शेडो फोर्थ वाली है अब आती है पाचवी पहेली की बारी इसमें आपको इन पिच्चर को देख के बताना है कि ये कौन सी शेडो का नाम बन रहा है इस शेडो का नाम है बैंककॉक चलिए अब आखरी पहेली हो जाए इसमें आप बताईए कि ये कौन सा इंसेक्ट है जी हाँ बिल्कुल सही पहचाना आपने इसका आंसर है केटापिलर आईए अब दूसरी पहेली का आंसर देख लेते हैं जिसका आपको बहुत इंदिजार करना पड़ा तो दोस्तो चोर रास्ते नंबर एक से भागा होगा क्योंकि रास्ते नंबर तीन पे तो गीली मिट्टी है अगर चोर वहाँ से भागा होगा तो यहाँ पे उसके फुट्पिर्ट्स होने चाहिए और रही बात रास्ते नंबर दो की तो वहाँ पे CCTV लगा हुआ है लेती हैं